अगर आप google drive यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा कि google drive में आपको पंद्रह जीबी की फ्री स्टोरेज मिलती है और वो कुछ टाइम पे फुल भी हो जाती है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपनी इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हैं और वो भी अपनी इंपॉर्टेंट फाइल डिलीट किए बिना या फिर खोए बिना। और मैंने google drive के ऊपर और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस बना रखे हैं जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो पसंद आए तो यहाँ पर से चैनल को सब्सक्राइब करके फिर से सब्सक्राइब पर क्लिक करके यहाँ पर ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा।
सबसे पहला तरीका है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में google drive को ओपन कर लेना है। यहाँ पर थ्री लाइंस मिल जाएगी, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे बता रहा है स्टोरेज फुल। मेरी जो स्टोरेज है वो फुल हो चुकी है, पंद्रह जी बी मिलती है google drive में, जो कि ऑलरेडी फुल हो चुकी है। तो यहाँ पर आपको स्टोरेज के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको शो कर दिया जाएगा कि किस ऐप ने आपकी google drive की कितनी स्टोरेज यूज़ की है। google photos ने बारह जी बी यूज़ की है, google drive ने दो पॉइंट पंद्रह जी बी और जीमेल ने दो सौ सात एम बी यूज़ की है। या google drive से स्टोरेज क्लीन करने के लिए यहाँ पर नीचे क्लीन अप स्पेस पर क्लिक कर देंगे तो आपके जीमेल आईडी के बिन में जो भी फाइल्स होगी आपको यहाँ पर शो कर दी जाएगी। आपके ईमेल आईडी के स्पेम में जो भी होगी वो यहाँ और ड्राइव के बिन में जो भी होगी फाइल्स वो यहाँ पर शो कर दी जाएगी, जिसको आप यहाँ पर से डिलीट कर सकेंगे। मेरे यहाँ अभी कोई भी फाइल नहीं है तो यहाँ पर मुझे नो फाइल्स दिखा रहा है और यहाँ पर से नीचे स्लाइड कर देंगे और आपकी जो भी लार्ज फाइल्स होंगी वो आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। आपकी जीमेल ऐप पे जो भी लार्ज फाइल्स होंगी वो आपको यहाँ पर शो कर दी जाएगी। रिव्यू एंड क्लीन अप पर क्लिक करके आप अपने जीमेल आईडी की लार्ज फाइल को क्लीन कर सकते हैं। उसी तरह ड्राइव की जो भी लार्ज फाइल्स होंगी वो यहाँ पर आपको शो कर दी जाएगी। रिव्यू एंड क्लीन अप पर क्लिक करके यहाँ पर से आप अपनी google drive को क्लीन कर सकते हैं, लार्ज फाइल को डिलीट कर सकते हैं। और google photos की जो भी लार्ज फाइल्स होंगी वो यहाँ पर शो कर दी जाएगी। यहाँ पर रिव्यू एंड क्लीन अप पर क्लिक करके आप google photos की अपनी लार्ज फाइल को क्लीन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर से लार्ज फाइल को डिलीट कर देते हैं जो कि आपकी नीड की नहीं है, तो यहाँ पर से ही आपकी काफ़ी फाइल्स जो है वो क्लियर हो जाएगी और आपकी स्टोरेज काफ़ी खाली हो जाएगी। दूसरी मेथड से स्टोरेज को क्लीन करने के लिए आपको आपके फ़ोन में google photos को ओपन कर लेना है। यहाँ पर से मैं google photos को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको प्रोफाइल का आइकन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। आपका जो भी google drive का अकाउंट फुल है वो आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हैं। मेरा यही वाला है, मैं यही वाला सिलेक्ट रखूंगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको फोटो सेटिंग्स पर चले जाना है। यहाँ पर बैकअप का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर बैकअप पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले ही आपको बैकअप का ऑप्शन मिल जाएगा। तो कई बार होता है कि आप अपने google photos में बैकअप को यहाँ पर से गलती से ऑन कर देते हैं, जैसे कि मेरे यहाँ पर ऑन है। अगर आपका बैकअप ऑन है और आप अपने फोटो में जो भी फोटोज या फिर वीडियोस लेंगे वो आपके google photos में ऑटोमेटिकली ही सेव हो जाएगा, फोटो और वीडियोस दोनों, जिसके कारण भी आपकी स्टोरेज फुल हो सकती है। और वो जिस आईडी में सेव होगा वो भी आपको यहाँ पर शो कर दी जाएगी। तो यहाँ पर से आपको सिंपली क्या करना है, बैकअप के इस ऑप्शन को यहाँ पर से डिसेबल कर देना है। जैसे कि आपका फोटोज़ और वीडियोस जो है वो आपके google photos में ना सेव हो और आपकी स्टोरेज फुल ना हो। बैकअप को ऑफ रखने का एक यह भी रीज़न है क्योंकि वो फोटोज़ और वीडियो आपके फ़ोन में तो ऑलरेडी होंगे ही, और अगर वो इतने ही इंपॉर्टेंट है तो आप उसको एसडी कार्ड या फिर अपने पेन ड्राइव में भी ले सकते हैं। तो अब बात करते हैं तीसरे मेथड की। तीसरे मेथड से स्टोरेज को क्लीन करने के लिए आपको आपके फ़ोन में जीमेल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर से सिलेक्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों आपको कई सारे मेल्स आते हैं, वो चाहे स्पैम हो या फिर आपके काम के मेल हो, उसमें काफ़ी सारी फाइल अटैच होती है। जैसे कि वर्ड फाइल हो गई, एक्सेल हो गई, पावरमेट हो गई या फिर पीडीएफ हो गई, जो भी आपकी काफ़ी स्टोरेज रोकते हैं तो आपको उन फाइल्स को डिलीट करना होगा, क्लीन करना होगा। तो उसके लिए सबसे पहले तो यहाँ पर जीमेल में इस सर्च बॉक्स पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको अटैचमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर अटैचमेंट पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर हैज़ एनी अटैचमेंट पर क्लिक कर देंगे। तो जिस भी फाइल में अटैचमेंट होगी, जैसे कि आप देख सकते हैं पीडीएफ वगैरह, वो आपको यहाँ पर शो कर दी जाएगी। तो यहाँ पर से आपको इन सभी अटैचमेंट वाली फाइल को डिलीट कर देना है। उसके अलावा एक और मेथड है, यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का टाइप करना है, जैसे कि has column attachment larger column five M B. यहाँ पर मैं ये टाइप कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपके पास जितनी भी पाँच एम बी के ऊपर की अटैचमेंट वाली फाइल्स होगी वो यहाँ पर आपको शो कर दी जाएगी। जैसे कि मेरे में पाँच एम बी के ऊपर की एक ही फाइल है तो यहाँ पर एक शो कर दी। इसी तरह आप यहाँ पर पाँच की जगह अगर एक लिखेंगे तो एक एम बी से ऊपर की जो भी फाइल्स होंगी वो यहाँ पर आपको शो कर दी जाएगी। यहाँ पर से आप लार्ज अटैचमेंट वाली फाइल को डिलीट करके भी आपकी स्टोरेज क्लीन कर सकते हैं। अभी बात करते हैं चौथे तरीके की। उसके लिए आपको आपके फ़ोन में व्हाट्सएप के ओपन कर लेना है। यहाँ पर थ्री डॉट्स मिल जाएंगे, उसके ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर से सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको चैट का ऑप्शन मिल जाएगा, चैट पर क्लिक कर देंगे और यहाँ नीचे चैट बैकअप का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों कई बार होता है कि आप अपने व्हाट्सएप के बैकअप को ऑन करते हैं, जिसके कारण आपके व्हाट्सएप का जो बैकअप है वो आपके ड्राइव में सेव होता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मेरे व्हाट्सएप में आठ सौ पैंसठ एम बी का बैकअप बना हुआ है जो कि मेरे google drive में सेव होगा, जिसके कारण भी आपके google drive में काफ़ी स्टोरेज जो है वो फुल हो सकती है। तो और यहाँ पर आपको नीचे आपका ईमेल आईडी भी शो कर दिया जाएगा कि जिस ड्राइव में आपकी जो बैकअप है व्हाट्सएप का बैकअप वो सेव होगा। तो यहाँ यहाँ पर बैकअप टू google drive का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करके आप नेवर पर क्लिक कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो बैकअप है वो ऑफ हो जाएगा, आपका बैकअप नहीं होगा, जिसके कारण भी आपकी स्टोरेज बच जाएगी। और अगर आपके व्हाट्सएप का बैकअप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप उसको ऑफ नहीं करना चाहते हैं, तो आप दूसरा तरीका ये ट्राई कर सकते हैं कि यहाँ पर आपको गूगल अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। आपके जिस भी ड्राइव की स्टोरेज फुल हो चुकी है उसके अलावा कोई अदर ड्राइव आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप के बैकअप को google drive से रिमूव करने के लिए आप ये भी चीज़ कर सकते हैं। आप बैक चले जाएंगे, यहाँ पर google drive को ओपन कर लेंगे, यहाँ पर थ्री लाइंस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको बैकअप का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो व्हाट्सएप का बैकअप बना हुआ है वो आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करके यहाँ पर से डिलीट बैकअप पर क्लिक करके अपने बैकअप को डिलीट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर मेरा एक फ़ोन का बैकअप भी बना हुआ है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर से फ़ोन के बैकअप को भी डिलीट कर सकते हैं और स्टोरेज को क्लीन कर सकते हैं। तो अभी बात करते हैं पांचवें तरीके की। आप अपने google drive से, गूगल फोटो से या फिर जीमेल आईडी से अगर कोई भी फाइल डिलीट करेंगे तो वो परमानेंटली डिलीट नहीं होगी, वो टेम्परेरी ही डिलीट होगी। जैसे कि मैं यहाँ पर से जीमेल आईडी को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर से रॉब विल्सन वाले इस मेल को डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर थ्री लाइन्स पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर मुझे एक बिन का ऑप्शन मिल जाएगा, बिन पर क्लिक कर देता हूँ। तो आपने जो मेल डिलीट किया था वो यहाँ पर आपको बिन में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर से आपको डिलीट करना होगा, उसके बाद ही परमानेंटली मेल डिलीट होगा। सेम तरह गूगल फोटोज और ड्राइव में भी बिन होता है, उसमें जाकर भी आपको फाइल्स डिलीट करनी होगी, तभी परमानेंटली कोई भी फाइल्स डिलीट होगी। दोस्तों अगला तरीका है, उसके लिए मैं अपने फ़ोन में google drive को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर थ्री लाइंस को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आपको एक जीमेल आईडी पे मैक्सिमम पंद्रह जीबी की स्टोरेज मिलते हैं। तो आप ये भी कर सकते हैं कि आप एक से ज़्यादा जीमेल आईडी ओपन कर सकते हैं। मान लीजिए आपने पाँच जीमेल आईडी ओपन की तो आपको एक जीमेल आईडी पे पंद्रह जीबी की स्टोरेज मिलती है। तो पाँच में आपको उसी तरह पंद्रह इंटू फाइव यानी कि सेवेंटी फाइव जीबी की स्टोरेज मिल गई। इसी तरह आप मैक्सिमम जीमेल आईडी ओपन करके मैक्सिमम स्टोरेज पा सकते हैं। जीमेल आईडी ओपन करने के लिए आपको मोबाइल नंबर भी नहीं चाहिए, विदाउट मोबाइल नंबर ही आप जीमेल आईडी ओपन कर सकते हैं। इसी तरह आप ज़्यादा स्टोरेज पा लेंगे। और ज़्यादा स्टोरेज पाने का दूसरा ऑप्शन है, अगर आप पैसे खर्च कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको एक बाय स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर से आप स्टोरेज को बाय कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको सौ जी बी बाय करना है तो पहले मंथ में आपको थर्टी फाइव रुपीज़ पे करने होंगे, उसके बाद हर मंथ आपको एक सौ तीस रुपये पे करने होंगे। यहाँ पर इन शॉर्ट ये रेंट सिस्टम पर आप बाय कर सकते हैं स्टोरेज को। तो दोस्तों ये थे सभी तरीके जिसके जरिए आप अपनी स्टोरेज को क्लीन कर सकते हैं। दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आप किस सिटी से या फिर कौन से गांव से बिलोंग करते हैं। और अगर हमारा वीडियो पसंद आए हो तो एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं google drive के ऊपर ऐसे ही सभी लेटेस्ट वीडियोज़ लाता रहूँगा। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा।